हे गाइस, तो देखो हम लोग पढ़ाए थे प्रश्नावली 9.6 के सवालों को, और यहाँ पर सवाल नंबर 5 तक तो हम लोगों ने पढ़ लिया था इसके पहले वाले वीडियो में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे सवाल नंबर 6 और 7। इस प्रश्नावली मतलब सात ही प्रश्न थे, तो हम लोगों ने 5 तक पढ़ लिया था। आज हम लोग इन दोनों सवालों को भी पढ़ लेंगे तो हमारा ये जो एक्सरसाइज है वो समाप्त हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 9.7 के सवालों को। तो देखो यहाँ पर इस सवाल को हमें सॉल्व कैसे करना है, सिंपल सा आपको इस सवाल को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर पहले ये कंडीशन समझ लीजिए। ये आपका सवाल दिया गया है और बा-, बाकी यहाँ पर एक कंडीशन दे दिया गया है, ठीक। इसका मतलब ये है कि देखो ये होता है ना वाई एक्स होता है, ठीक, ये फलाना हमारा क्या होता है वाई एक्स होता है। तो यक्स के स्थान पर हमारा कितना है, एक है, और वाई के स्थान पर देखो कितना दिया हुआ है, यानी एक दिया हुआ है, ठीक। तो कहने का मतलब इस सवाल को हमें सॉल्व करना है, उसके बाद हमें क्या करना है, यक्स और वाई के स्थान पर एक एक रख देना है। रख जब रख देंगे तो हमें सी का वैल्यू मिल जाएगा, उस सी के वैल्यू को हम लोग फिर से उसी समीकरण में रख देंगे, बस हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक। ऐसे सवाल आपने इसके पहले सॉल्व कर लिया है, अगर आप डेली कंटिन्यू वीडियो देखते होंगे तो आपको पता होगा, ठीक। तो चलिए सॉल्व करते हैं इस सवाल को, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो देखो यहाँ पर हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें इसको इधर भेज देना है, ठीक। तो जब इधर भेज देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर वाई, और यहाँ पर जब इसको इधर भेजेंगे तो हो जाएगा माइनस में यक्स वाई प्लस में वाई स्क्वायर, और ये बन जाएगा डी एक्स। अब हमें करना क्या है, D Y by D x के रूप में इसको लिखना है। तो हम क्या करेंगे, यक्स स्क्वायर को इधर भेज देंगे और इस डी एक्स को हम लोग इधर भेज देंगे। तो डी एक्स इधर गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, यक्स स्क्वायर इधर गुणा में है, ये इधर आ जाएगा भाग में। तो ये D Y by D x बन जाएगा, डी एक्स को इधर जब भेज देंगे तो डी एक्स बन जाएगा बराबर में, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का यक्स वाई प्लस में वाई स्क्वायर और बटे में ये हो जाएगा हमारा बटे में यानी भाग में हो जाएगा यक्स स्क्वायर, ठीक। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखो इसका भी घात, इन दोनों का घात मिलाकर कितना है, दो है, इसका घात दो है, इसका भी घात दो है, यानी सभी का घात समान है, इसलिए ये समघाती अवकल समीकरण है, ठीक, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अब समघाती अवकल समीकरण का मतलब होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन। इस प्रकार के सवाल को सॉल्व करने के लिए हमें करना क्या होता है, D Y by D x के रूप में पहले सवाल को लिख लेना होता है, फिर उसके बाद दूसरे स्टेप में हमारा ये होता है कि हमें वाई के स्थान पर we x मान लेना है, ठीक, और उसके बाद में यहाँ पर इसका अवकलन करना है। अवकलन करेंगे तो D Y by D x बन जाएगा, इसको फर्स्ट मानेंगे, इसको सेकंड मानेंगे, तो पहला छोड़ देंगे, दूसरे का अवकलन करेंगे तो एक हो जाएगा, और प्लस में दूसरे को हम लोग छोड़ देंगे, पहले का अवकलन करेंगे इसको यानी वी के यानी एक्स के सापेक्ष, तो यहाँ पर डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा, ठीक, यानी ये वी का नाम बी बन जाएगा और प्लस में यक्स डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा। अब हमें यहाँ पर करना क्या है, जस्ट वन सेकंड, देखो यहाँ पर जहाँ पर d y by d x है वहाँ पर हमें v plus में x d b बटे में डी एक्स लिखना है, ठीक। यहाँ पर रखेंगे हम लोग अब इस वैल्यू को और बाकी y के स्थान में we x रखेंगे, तो ये हो जाएगा v plus में x और डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा बराबर में। यहाँ पर सबसे पहले माइनस है, फिर उसके बाद यहाँ पर यक्स है और उसके बाद y है, तो y के स्थान we x रखेंगे प्लस में, फिर यहाँ पर वाई स्क्वायर है तो यहाँ पर हो जाएगा वी स्क्वायर यक्स स्क्वायर, ठीक। और ये हो जाएगा और बटे में यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारा यक्स स्क्वायर। तो हम लोग क्या करेंगे, देखो ये इसमें भी इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो यक्स स्क्वायर बन जाएगा, यहाँ पर भी यक्स स्क्वायर है तो दोनों में यक्स स्क्वायर मिल रहा कामा, तो हम लोग यहाँ पर ले लेंगे कामा, ठीक। तो यहाँ पर बन जाएगा हमारा यक्स स्क्वायर कामा ले लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा v बचेगा और प्लस में यहाँ पर बचेगा we square बचेगा, ठीक, और बटे में यहाँ पर यक्स स्क्वायर, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा और उसके बाद में ये बन जाएगा हमारा v plus में यक्स डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा। ये माइनस इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों हो जाएंगे माइनस में क्योंकि दोनों प्लस में है, ठीक। तो अब यहाँ पर इस v को हम लोग इधर भेज देंगे, तो जब v को इधर भेज देंगे तो ये हमारा बन जाएगा, देखो v माइनस का v minus का we square और ये वाला जब प्लस में ही इसको इधर भेजेंगे तो माइनस का v बन जाएगा, ठीक। यानी यह एक एक हो जाएगा माइनस का टू बी और माइनस का we square हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जस्ट वन सेकेंड, देखो यहाँ पर गुणे में एक मान लो, अब देखो ये गुणा में है तो इसको जब इधर भेजेंगे हम लोग इसको डीबी की, या यहाँ पर देखो ना डीबी है तो इसको डीबी की तरह भेज देंगे तो ये गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, और यहाँ पर जो डी एक्स है इसको जब इधर मल्टीप्लाई करेंगे एक से तो डी एक्स बन जाएगा, बाकी एक्स भी तो यहाँ पर गुणा में है, इसको इधर भेज देंगे तो ये बन जाएगा हमारा भाग में, ठीक। तो यानी कि ये आ जाएगा भाग में तो जाएगा एक बटे में यहाँ पर बन जाएगा माइनस का टू बी माइनस का वी स्क्वायर डी बी बन जाएगा बराबर में, डी एक्स को इधर भेजेंगे हो जाएगा और यक्स इधर भाग में आ जाएगा तो एक बट्टा यक्स हो जाएगा, ठीक। अब सिंपल सा यहाँ पर हमें माइनस we कामा ले लेना क्योंकि यहाँ पर कामा मिल रहा और यहाँ पर हमें दोनों तरफ इसका समाकलन कर देना, ठीक। यहाँ पर आप लिख देना समाकलन, दोनों तरफ समाकलन करने पर। अब देखो यहाँ पर हो जाएगा हमारा एक बटे में माइनस we कामा ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा टू और उसके बाद प्लस में यहाँ पर वी बचेगा, ठीक, क्योंकि यहाँ पर टू we था, और ये हो जाएगा हमारा एक बटे में यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, वो जो मेथड होता है ना आपका आंशिक भिन्न, ठीक, तो आपको इसको आंशिक भिन्न से तोड़कर इसको सॉल्व कर लेना, ठीक। यहाँ पर तो देखो यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर इसके आगे माइनस था ना, तो इस माइनस को हम लोग इधर भेज दिए, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखो इसको आंशिक भिन्न में, इसको आंशिक भिन्न में तोड़ने के लिए हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, एक बटे में v और v plus में टू। अगर आपको आंशिक भिन्न से सवाल कैसे लगाना है अगर आपको नहीं पता है तो आप मेरे चैनल पर जाना, वहाँ पर मैंने पढ़ा दिया है, तो आप वहाँ पर जाकर प्लेलिस्ट में चेक करना, समाकलन वाला जो प्लेलिस्ट बना है, ठीक, क्लास बारह मैथ में।
वहाँ पर जब आप जाएंगे तो उस समाकलन में आपको एक मिलेगा आंशिक भिन्न द्वारा समाकलन कैसे किया जाता है। उस वीडियो को जब आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको तरीका पता चल जाएगा कैसे आंशिक भिन्न वाले सवाल सॉल्व करते हैं। तो हो जाएगा ए बटे में we plus में ये हो जाएगा वी बटे में we plus में दो हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक लिखेंगे बराबर, इसको तिर्यक गुणा करके इसका हर बराबर कर लेंगे तो we plus में टू बन जाएगा, बरा प्लस में ये हो जाएगा वी वी, ठीक। और मतलब नीचे नीचे जब गुणा करेंगे तो ये नीचे वाले से नीचे वाला कट जाएगा, ठीक। तो यानी इतना हो जाएगा। तो हमें क्या करना होता है, इसके बराबर जीरो मान लेना, इसके बराबर जीरो मान लेना। तो देखो वी बराबर जीरो हो जाएगा और जब we plus में इसके बराबर जीरो करेंगे तो वी को इधर भेज देंगे दो को, तो हो जाएगा माइनस का दो। तो यानी वी के स्थान पर एक बार जीरो रखना है, एक बार माइनस दो रखना है। अगर हम रख देंगे तो हमें ए और वी का वैल्यू पता चल जाएगा। अगर हमें ए और वी का वैल्यू पता चल जाएगा तो हम लोग यहाँ पर रख देंगे, बस इसका समाकलन कर देंगे, सिंपल सा हमारा सवाल सॉल्व हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर ये सवाल इसको आंशिक भिन्न में क्यों तोड़ना पड़ा है, क्योंकि यहाँ पर एक गुणा में है। अब गुणा में है तो इनको हम डायरेक्ट मतलब इनका समाकलन नहीं कर सकते, तो इसलिए इसको आंशिक भिन्न में तोड़ना पड़ता है ताकि ये अलग अलग हो जाएं। अलग अलग हो जाएंगे तो फिर इनका हम समाकलन कर लेंगे, इसलिए इसको आंशिक भिन्न में तोड़ना पड़ता है, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, v बराबर चलो जीरो रखते हैं, जीरो रखेंगे तो यहाँ पर v बराबर इसमें गुणा करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा। यहाँ पर जीरो रखेंगे तो दो और जीरो जोड़ेंगे तो दो ही होगा, तो दो एक नाम दो, यानी कि हो जाएगा टू ए बराबर एक हो जाएगा, ठीक। तो यानी ए बराबर कितना हो जाएगा, एक बटे में टू हो जाएगा। अब हम लोग वी बराबर रखेंगे माइनस दो, माइनस दो रखेंगे यहाँ पर तो माइनस और ये प्लस, ये पूरा समाप्त हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। मतलब यहाँ पर रखेंगे तो हो जाएगा माइनस का टू बी और बराबर में इधर एक बचेगा, तो हो जाएगा यानी बी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का एक बटा टू आ जाएगा, ठीक। तो हमें ए और बी का वैल्यू पता चल गया। अब हम लोग इसको यहाँ पर रखेंगे फिर इसका समाकलन कर देंगे, ठीक। तो हमारा पूरा सवाल कितना था, माइनस के, ये था माइनस का एक बटा यक्स डी एक्स बराबर में एक बटे में वी और प्लस में आ, वी बटे में we plus में टू, ये था और ये डी एक्स था, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका वैल्यू रखेंगे, ठीक। यहाँ पर a का वैल्यू क्या है, एक बटा टू है और v का वैल्यू क्या है, माइनस का एक बटा टू। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का एक बटा यक्स डी एक्स बराबर में ये हो जाएगा एक बटा टू, देखो कांस्टेंट है तो इसको सीधा से आगे निकाल दो। उसके बाद डी बी बटे में ये हो जाएगा एक बटे में वी, ठीक। उसके बाद हो जाएगा यहाँ पर है डी वी, ठीक। और यहाँ पर क्या है, प्लस, प्लस में क्यों लिखे हुए, माइनस में है, माइनस ये v का वैल्यू क्या है, माइनस का एक बटा दो, तो माइनस का एक बटा दो कांस्टेंट है, इसको आगे निकाल देंगे। बाकी यहाँ पर हो जाएगा एक बटे में v plus में दो और डी बी बन जाएगा, ठीक, समझ रहे हो ना। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका आप समाकलन कर देंगे, समाकलन करेंगे तो इसका हो जाएगा सिंपल सा माइनस का लॉग एक्स और ये हो जाएगा एक बटे में टू, इसका भी बन जाएगा लॉग we और इसका भी हो जाएगा हमारा माइनस का एक बटा टू लॉग वी प्लस में टू बन जाएगा, ठीक। ये लॉग वाला सूत्र बन जाएगा और उसके बाद सिंपल से यहाँ एक कांस्टेंट जोड़ देंगे यहाँ पर सी, ठीक। अब यहाँ पर इसके बाद क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर यहाँ पर सिंपल से दोनों में हम एक बटा टू कामा ले लेंगे और उसके बाद देखो दोनों क्या है, माइनस में है, तो यानी कि लॉग लॉग अगर माइनस में होता है तो वो भाग में बन जाता है, ठीक। तो यानी कि हो जाएगा लॉग एक्स बराबर एक बटा टू कामा ले लिया, तो यहाँ पर लॉग we बचेगा, यहाँ पर लॉग we plus में टू बचेगा, ठीक। तो लॉग we और बटे में we plus में टू बन जाता है, ठीक। मतलब ये होता है आपका लॉग वाला सूत्र और प्लस में सी हो जाएगा। अब v का वैल्यू क्या है, y बराबर क्या माना था, we x माना था, तो v बराबर कितना हो जाएगा, इसको इधर x को इधर भेज देंगे तो y बटा x हो जाएगा। तो हम लोग अब क्या करेंगे, इसका वैल्यू रख देंगे, बस सिंपल सा सवाल सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर बन जाएगा हमारा लॉग और उसके बाद v है, तो v के स्थान पर y बटा x लिख देंगे और बटे में y बटे में x plus में दो हो जाएगा, ठीक। ये बन जाएगा और प्लस में c बन जाएगा। थोड़ा सा इसको और सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जाएगा माइनस लॉग एक्स बराबर एक बटा टू और ये बन जाएगा हमारा लॉग और उसके बाद बन जाएगा y बटे में x बटे में, इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो जाएगा y plus में टू एक्स बन जाएगा और पूरे का बटा x बन जाएगा, ठीक। ये बन जाएगा और प्लस में यहाँ पर हो जाएगा c। तो देखो ये वाला x ये वाले x से कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर जो बचेगा वो क्या बचेगा, जस्ट वन सेकेंड मैं आपको दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर बन जाएगा लॉग यक्स बराबर में एक बटे में टू और ये हो जाएगा हमारा लॉग और उसके बाद ऊपर बचेगा y और नीचे बचेगा y यानी कि y plus में टू एक्स, ठीक। ये बचेगा और प्लस में c हो जाएगा, ठीक। इसको आप समीकरण फर्स्ट मान सकते हो। अब हमें करना क्या है, बस वैसे तो आपका आंसर हो गया, लेकिन कंडीशन यहाँ पर और दिया गया है कि x बराबर एक y बराबर एक रखना, ठीक। तो हम x और y के स्थान पर एक एक रख देंगे, रखने के बाद जो c का वैल्यू आएगा उसको फिर इसी समीकरण में रख देंगे, बस हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर बन जाएगा हमारा लॉग वन हो जाएगा बराबर में एक बटा टू, ये हो जाएगा लॉग, इसके भी स्थान पे एक रखना है, यहाँ पर भी एक रखना है और प्लस में सी बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर लॉग एक का वैल्यू क्या होता है, हमेशा याद रखना लॉग एक का वैल्यू जीरो होता है, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा जीरो बराबर में एक बटे में टू, उसके बाद में लॉग एक बटे में दो एक तीन हो जाएगा, ठीक, प्लस में सी हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर देखो जब लॉग एम बटे में एन होता है तो ये क्या बन जाता है, लॉग एम माइनस में लॉग एन बन जाता है, ठीक। तो देखो एम के स्थान पे यहाँ पर एक है और एन के स्थान पे यहाँ पर तीन है, तो यहाँ पर ये ऐसे माइनस में दोनों हो जाएंगे, तो यानी कि ये बन जाएगा हमारा जीरो बराबर में बन जाएगा एक बटे में टू लिखा है, उसके बाद बन जाएगा लॉग एक बन जाएगा, फिर उसके बाद माइनस लगाएंगे एक बटा टू बन जाएगा, लॉग थ्री बन जाएगा, प्लस में सी बन जाएगा। आप यहाँ पर समझ रहे हो ना क्या होगा, देखो एक बटा टू तो है ही यहाँ पर आगे गुणा है मतलब इससे, और यहाँ पर ये बन जाएगा लॉग एम बटे में एन, इसको समझो तो लॉग एम बन जाएगा, एम के स्थान पर एक है एक रख दिया, बाकी एक बटा टू से फिर इसमें भी मल्टीप्लाई हो गया तो हो जाएगा लॉग थ्री हो जाएगा। जैसे यहाँ पर लॉग एन हो जाता है दोबारा में माइनस लगाकर, तो यहाँ पर हो जाएगा लॉग थ्री, ये बन जाएगा और प्लस में सी जो कांस्टेंट का उसको लिख दिया, ठीक। अब देखो लॉग एक का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो, ये जीरो, तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी जीरो, ठीक। तो ये बन जाएगा हमारा जीरो और बराबर में माइनस एक बटे में टू लॉग थ्री बन जाएगा और प्लस में सी बन जाएगा। ये माइनस में इसको इधर भेज देंगे तो सी बराबर जो हमारा वैल्यू हो जाएगा एक बटे में टू लॉग थ्री, ये आ जाएगा हमारा सी का वैल्यू। अब हम इस सी के वैल्यू को हम लोग क्या करेंगे, समीकरण एक में रख देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक हमारा लॉग यक्स बराबर में एक बटे में टू लॉग वाई प्लस में वाई बटे में दो और प्लस में सी, ये था हमारा समीकरण एक। यहाँ पर सी का वैल्यू रखेंगे, ठीक। तो बस हमारा आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा लॉग यक्स बराबर में एक बटे टू और लॉग वाई और वाई प्लस में टू और प्लस में एक बटे में टू लॉग ये हो जाएगा हमारा थ्री यहाँ पर, ठीक। देखो दोनों में एक बटा दो कॉमा मिल रहा है तो हम एक बटा दो कॉमा ले लेंगे, तो ये बन जाएगा हमारा लॉग यक्स बराबर में एक बटे में टू, उसके बाद यहाँ पर बन जाएगा लॉग वाई और वाई प्लस में टू बन जाएगा प्लस में लॉग थ्री बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा माइनस का लॉग यक्स बराबर में ये बन जाएगा यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर ये जो है ना, यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं लॉग, ये देखो एक बटा टू इधर भेज दिया ना तो यहाँ पर बचेगा लॉग, ये देखो इसको एम मानो इसको एन मानो, तो जैसे इसके ऊपर किया था ना तो लॉग वाई बन जाएगा माइनस लॉग ये हो जाएगा वाई प्लस में टू, ऐसे लिख देंगे और प्लस में बन जाएगा हमारा लॉग थ्री लिखा हुआ है, ठीक। सॉरी यहाँ पर आपका टू एक्स भी है, ठीक, तो ये टू एक्स है, इसको टू एक्स बनाते चलो, ठीक, ये टू एक्स है तो ये टू वाई टू एक्स है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, आ, ऐसा करते हैं ना, लॉग वाई और लॉग थ्री इन दोनों को हम लोग इधर भेज देंगे तो दोनों प्लस में दोनों माइनस में आ जाएंगे, तो यानी ये टू को यहाँ पर इसका घात बना देंगे, ठीक, क्योंकि लॉग के आगे जो भी लिखा होता है वो उसका घात बन जाता है। तो बन जाएगा लॉग यक्स स्क्वायर बन जाएगा माइनस का लॉग वाई बन जाएगा माइनस का लॉग थ्री बन जाएगा बराबर का, इधर सिर्फ ये बचेगा, ठीक, क्या बचेगा माइनस का लॉग वाई प्लस में टू एक्स बचेगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या बन जाएगा, देखो जस्ट वन सेकेंड, यहाँ पर देखो जस्ट वन सेकेंड, देखो तीनों क्या है प्लस में है, तीनों प्लस में है, मतलब यहाँ माइनस कॉमा ले लो तो यहाँ पर सब प्लस में हो जाएंगे। जब सब प्लस में हो जाएंगे तो ये बन जाएगा हमारा लॉग, और जब यानी प्लस में सब होते हैं तो यानी सब गुणा में हो जाएंगे, तो ये बन जाएगा थ्री, उसके बाद यक्स स्क्वायर बन जाएगा और ये वाई बन जाएगा, ठीक, सब गुणा में हो जाएंगे मतलब क्योंकि सब प्लस में हो गया हो गया, ठीक। तो जाएगा लॉग वाई प्लस में टू यक्स। अब देखो ये पहले माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद ये वाले लॉग से ये वाला लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर जो बचेगा वो बचेगा थ्री एक्स स्क्वायर वाई बराबर में यहाँ पर वाई प्लस में टू एक्स, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए अब अगला सवाल पढ़ते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर सात है। अब हमें यहाँ पर करना क्या, ये कंडीशन पहले समझो। ये देखो ये जो यहाँ पर एक है इसके स्थान पर यक्स होता है, तो यहाँ पर यक्स का वैल्यू कितना है, यहाँ पर यक्स का वैल्यू एक है और y बराबर क्या है, y बराबर ये कितना दिया हुआ है पाई बाई फोर, तो ये पाई बाई फोर हो गया, ठीक। ये मतलब हो गया यक्स और y के स्थान पर इसमें भी दिया गया है वैल्यू, और इसको भी हमें रखकर c का वैल्यू निकाल कर रख देना है, ठीक, जैसे इसके पहले किया था। अब यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पर हम लोग सिंपल सा ऐसा करते हैं ना, इसको हम लोग इधर भेज देते हैं, ठीक। तो यहाँ पर बचेगा यक्स डी वाई बराबर में, और ये इधर जब आएगा तो माइनस में बन जाएगा, ठीक। माइनस में जब हो जाएगा तो इस, ये देखो प्लस में है तो ये माइनस में बन जाएगा, तो बन जाएगा यक्स साइन स्क्वायर वाई बटे में यक्स हो जाएगा, बाकी ये माइनस में तो ये प्लस में बन जाएगा, ठीक, ये बन जाएगा और ये बन जाएगा हमारा डी एक्स, ठीक। यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट बना दो, डी एक्स हो जाएगा। अब हमें करना क्या है, इस यक्स को इधर भेज देना है, बाकी इस डी एक्स को इधर भेज देना है। तो ये बन जाएगा सिंपल सा d y by d x बराबर में, इस यक्स को जब इधर भेजेंगे तो बन जाएगा माइनस का यक्स साइन स्क्वायर वाई बटे में यक्स बटा का यक्स बन जाएगा और प्लस में ये बन जाएगा वाई बटा यक्स। समझ रहे हो ना यहाँ पर क्या किया मैंने, यक्स को इधर भेज दिया और ये वाला यक्स इधर हो गया बटा में, तो ये गुणा में इधर आ जाएगा भाग में, तो हो गया इस यक्स से यक्स काट देंगे तो यहाँ पर जो आ जाएगा वो बन जाएगा हमारा d y by d x बराबर बन जाएगा माइनस का साइन स्क्वायर वाई बटे में यक्स और प्लस में ये हो जाएगा वाई बटे में यक्स, ठीक। अब सिंपल से हम लोग क्या करेंगे, इसको y के स्थान पर we x मान लेंगे और जब इसका अवकलन करेंगे तो d y by d x बराबर में v plus में यक्स डी वी बटे में डी एक्स बन जाएगा, ठीक। तो हम लोग d y by d x के रूप में v plus में यक्स डी वी बटे में डी एक्स लिखेंगे, तो जाएगा v plus में डी वी बटे में डी एक्स बन जाएगा इसके स्थान पर, बाकी हो जाएगा माइनस का साइन स्क्वायर बन जाएगा, y ऊपर लिखा है तो इसके स्थान we x लिखेंगे, बटे में यक्स लिखा है, उसके बाद प्लस में फिर यहाँ पर लिखा है y, तो यहाँ पर we x लिखेंगे, बटे में यक्स लिख देंगे, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा, ठीक। तो यानी ये बन जाएगा v plus में यक्स डी वी बटे में डी एक्स बन जाएगा, बराबर का माइनस का साइन स्क्वायर बन जाएगा, सिर्फ v बचेगा, यहाँ पर प्लस में v बचा है, ठीक। ये v से देखो ये v cancel हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर सिर्फ साइन स्क्वायर v बचा है, ठीक। इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको dv की तरफ भेज देंगे, बाकी यक्स और dx इन दोनों को एक तरफ कर देंगे, ठीक, ताकि इसका हम लोग आसानी से समाकलन कर सकें। तो यहाँ पर भेज देंगे तो एक बटा इधर हो जाएगा माइनस का साइन स्क्वायर we बन जाएगा, डी बन जाएगा और ये इधर हो जाएगा यक्स एक बटा यक्स बन जाएगा, ठीक। दोनों तरफ समाकलन कर देंगे और बाकी यहाँ पर एक बटा साइन स्क्वायर का मतलब क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर, तो ये जो बन जाएगा आ, तो हमारा बन जाएगा कॉसेक स्क्वायर, इस माइनस को हम लोग इधर भेज देंगे, ठीक, सिंपल सा। तो ये बन जाएगा हमारा कॉसेक स्क्वायर we बन जाएगा और डी बी बन जाएगा बराबर का माइनस का एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो सिंपल सा क्या हो जाएगा, माइ यानी कि जो कॉसेक, जस्ट वन सेकेंड, जो कॉसेक स्क्वायर होता है, कॉसेक स्क्वायर का जो समाकलन होता है वो क्या होता है, माइनस का कॉट होता है और वी लिखा तो यहाँ पर वी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद बराबर में इसका बन जाएगा माइनस का लॉग यक्स और यहाँ पर एक सी हम लोग कांस्टेंट जोड़ देंगे, ठीक। आप चाहो तो यहाँ पर ये माइनस में इसको उधर भेज सकते हो, तो बन जाएगा माइनस का कॉट we plus में लॉग यक्स और यहाँ पर प्लस में सी बराबर में हो जाएगा, ठीक। सिर्फ लॉग एक्स को इधर भेज दो तो बाकी इधर सी बचेगा। तो और यहाँ पर क्या कर रहे हो, वी का वैल्यू रख दो, ठीक। तो ये बन जाएगा हमारा माइनस का कॉट वाई बटे में यक्स हो जाएगा, वी का वैल्यू है, और प्लस में हो जाएगा लॉग यक्स बराबर में सी, ठीक। इसको आप समीकरण फर्स्ट मान सकते हो। अब हमें करना क्या है, y के स्थान पर पाई बाई टू दिया हुआ है और यक्स के स्थान पर एक दिया हुआ है और y के स्थान पर हमें पाई बाई टू रखने पर, ठीक। जब हम इसको रखेंगे तो यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, c का वैल्यू आ जाएगा। तो यहाँ पर बन जाएगा हमारा माइनस का कॉट और y के स्थान पर पाई बाई फोर रखेंगे, यक्स के स्थान पर एक रखेंगे, ठीक। तो हो जाएगा प्लस में लॉग इसके स्थान पर एक रखेंगे, बराबर का सी हो जाएगा, लॉग एक का वैल्यू जीरो, तो यहाँ पर सी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का कॉट पाई बाई फोर आ जाएगा, पाई बाई फोर का मतलब एक हो जाएगा, ठीक। पाई बाई फोर मतलब पैंतालीस अंश, कॉट पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, एक होता है, तो सी बराबर कितना आ गया, सी बराबर आ गया माइनस का एक। तो इस वैल्यू को हम लोग यहाँ पर रख देंगे, ठीक। समीकरण जो फर्स्ट माना था, तो समीकरण फर्स्ट से अब समीकरण फर्स्ट यहाँ पर क्या है, माइनस का कॉट वाई बटे में यक्स प्लस में लॉग यक्स और बराबर हो जाएगा माइनस का एक हो जाएगा, ठीक। वैसे तो ये आपका आंसर हो गया, लेकिन आंसर में ऐसे नहीं दिए हैं, कुछ थोड़ा सा इसमें और इसको आगे सॉल्व किए हैं, तो इसलिए उस चलो उसको मतलब आंसर जैसे लिखा है वैसे ही सॉल्व कर लेते हैं, ठीक। ऐसा करते हैं ना, ये माइनस में है और हम लोग क्या करेंगे, ये माइनस में तो इसको इधर भेज देंगे, बाकी ये जो माइनस का एक है इसको इधर भेज देंगे ताकि दोनों सब प्लस में हो जाए, ठीक। तो ये बन जाएगा लॉग यक्स, जब इसको इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा प्लस का एक बराबर में कॉट को इधर भेज देंगे तो बन जाएगा कॉट वाई बटे में यक्स बन जाएगा, ठीक। सिंपल सा हो गया। अब देखो यहाँ पर आपको याद होना चाहिए कि लॉग एक का वैल्यू जो होता है वो जीरो होता है और लॉग ई का वैल्यू जो होता है वो एक होता है, ठीक। आप इसको याद नहीं किए हैं अगर तो याद कर लें कि लॉग जीरो, लॉग एक का वैल्यू जीरो और लॉग ई का वैल्यू जो होता है वो एक होता है। तो एक के स्थान पर हम लोग लॉग ई लिख सकते हैं, ठीक। अगर लॉग ई के स्थान पर एक रख सकते हैं तो एक के स्थान पर हम लोग लॉग ई रख सकते हैं, तो यहाँ पर इसके स्थान पर लिख देंगे लॉग ई, ठीक। उसके बाद बराबर हो जाएगा कॉट वाई बटे में यक्स। अब जब दोनों लॉग प्लस में होते हैं तो वो क्या होते हैं, इंटू बन जाते हैं, तो ये बन जाएगा सिंपल सा कॉट वाई बटे में यक्स बराबर में बन जाएगा लॉग यक्स ई बन जाएगा, ठीक। बस ये हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। तो अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 9.7 के सवालों को, उसके बाद ये जो चैप्टर है वो समाप्त हो जाएगा, फिर हम लोग वेक्टर चालू करेंगे। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हुआ हो या फिर होता हो तो आप सीधा क्या करना, या तो फिर नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना, या फिर आप दूसरा तरीका आप सीधा इंस्टाग्राम पर जाना, वहाँ पर सर्च करना topic knowledge, तो वहाँ पर आपको मेरे चैनल का आईडी आईडी मिल जाएगा। वहाँ पर अगर आपने अभी तक हमें फॉलो नहीं किया है या फिर जिन्होंने भी अभी तक हमें फॉलो नहीं किया है तो जाकर इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर लें, और वहाँ पर एक मैसेज का मतलब ऑप्शन होता है, वहाँ पर आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर के बता सकते हैं, ठीक। और जिन्होंने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक नहीं किया है अभी तक तो वीडियो को लाइक कर दें, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। सो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video.